नमस्कार, मैं हूं नितिन वशिष्ठ और आपका स्वागत है RAS KALA MANCH में। और आज हमारे साथ हैं संजय भसीन जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में। सर, आपसे theatre की कुछ जानकारी लेना चाहूँगा कि आपको RAS KALA MANCH कैसा लगता है और कैसे आप theatre से जुड़े हैं। सर।
RAS KALA MANCH पहले तो बधाई का पात्र है कि कोविड-19 कोरोना नामक भयंकर महामारी के बाद जब कार्यक्रम शुरू हुए तो इन्होंने अपना 11वां ये अधिवेशन प्रारंभ किया है। और जिस प्रकार से RAS KALA MANCH कला को ख़ास तौर से rangmanch के उसको आगे बढ़ाने का प्रयत्न करता है, वास्तव में haryana में एक अपना आप का उदाहरण, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि हिंदुस्तान में अपने आप के अंदर एक उदाहरण है कि इस प्रकार का एक सफ़ीदों जैसे छोटे से कस्बे के अंदर, मैं तो गांव ही उसको कहूँगा, वहाँ पर स्थापित होने वाला ये मंच आज इस लेवल पर है कि इस कार्यक्रम को कराता है। इसका 11वां आयोजन है जिसके अंदर राष्ट्रीय स्तर के rangmanch के कलाकार भी इसके अंदर आते हैं।
सर, आप जैसे कि theatre से जुड़े रहे, acting से इतना टाइम से जुड़े रहे, तो आपको कैसा लगता है कि उस पीढ़ी की जो acting थी और आज की जो पीढ़ी की वो है अदाकारी है, उसमें क्या फ़र्क महसूस होता है?
असल में जब से हम rangmanch में जुड़े उस समय तो haryana के अंदर rangmanch नाम मात्र का होता था। एक दो स्थान ही ऐसे थे जैसे गुड़गांव, क्योंकि गुड़गांव नज़दीक दिल्ली के है, या थोड़ा बहुत हमें सुनने में आता था इधर हिसार साइड में, रोहतक साइड में कहीं पर होता था।
जी
लेकिन अब जैसे जैसे समय बीतता गया, लोगों का rangmanch के प्रति ये भावना बढ़ती गई कि rangmanch जो है सब कुछ दे सकता है। ख़ास तौर से जब ये टीवियों के बहुत सारे चैनल चलने लगे दूरदर्शन पर, तो बच्चों ने देखा कि भाई कैसे इस तक जाया जा सकता है। मेरी अपनी सोच है कि rangmanch जो सिखा कर भेजेगा, rangmanch से जो सीख कर जाएगा, वो किसी भी फील्ड के अंदर जा सकता है, चाहे वो इवेंट्स कार्यक्रम हो, चाहे दूरदर्शन हो, चाहे समाज हो, चाहे आपका क्या नाम इसका कम्युनिकेशन हो और ये पत्रकारिता हो, सब के अंदर rangmanch की बहुत बड़ी then है।
जी, जैसे कि theatre एक कलाकार को एक मंच देता है अपने भावनाएं व्यक्त करने के लिए, एक प्रेजेंटेशन देने के लिए, और हर फील्ड में आजकल ज़रूरत भी है। तो संजय जी, मैं जानना चाहूँगा कि आपको ये सौभाग्य कब प्राप्त हुआ था आपके जीवन में और कैसे आपने ये उपलब्धि प्राप्त की?
कायदे से तो मैं कॉलेज में पढ़ता था, उस समय शुरू में मैं क्रिकेट खेलता था। हमारे एक दोस्त theatre से जुड़े हुए थे और यूथ फेस्टिवल की जब रिहर्सल चल रही थी तो हम क्रिकेट की प्रैक्टिस करके वो देखने चले गए। तो director थे उस समय सुशील कुमार सिंह, जिन्हें नामी गिरामी व्यक्ति हैं, जिन्होंने हिंदुस्तान के अंदर सबसे पहला सीरियल बनाया बीवी नातियों वाली, और जो सिंहासन खाली है, नागपाश वगैरह, इसके लेखक भी हैं।
अच्छा।
तो उन्होंने मुझसे पूछा कि भाई आप नाटक करने आए हैं? मैंने कहा नहीं जी, मैं तो क्रिकेट खेलता हूँ। तो बोले नाटक करेंगे आप? मैंने कहा जी आता हो तो करा के देख लीजिए। तो उन्होंने मेरे से रीडिंग कराई और सेलेक्ट करा और उन्होंने मेरे से नाटक करे। फिर ऐसी ठरक शब्द जो हम बोलते हैं चढ़ी नाटक में कि क्रिकेट छोड़ दी और नाटक के क्षेत्र में घुस गए।
अच्छा, वो पहला अनुभव ऐसा था कि जो जिसने पीछे देखने नहीं दिया।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
ठीक है सर। सर, एक कलाकार की जो कला होती है वो कहाँ पे बंध जाती है, मैं theatre के बारे में जानना चाहूँगा, क्योंकि theatre में हम सब कुछ करते हैं, म्यूज़िक भी करते हैं, कोरियोग्राफ भी करते हैं और backstage भी करते हैं, बट आज की जो पीढ़ी है वो theatre को ज्वाइन करती है सिर्फ acting के तौर पे कि यार मुझे सिर्फ acting करनी है। तो ये backstage का और बैकग्राउंड वर्क का क्या रोल होता है इसमें?
कायदे से तो जो हमारे ये जो एमेच्योर थिएटर्स हैं, और एमेच्योर भी मैं कहता हूँ जो प्रोफेशनल थिएटर्स भी हैं, इसके अंदर जो वास्तव में kalapremi है, वास्तव में जो rangmanch को सीखना चाहता है, उसको सब कुछ सीखना पड़ेगा। और हमें याद है कि जब हमारे टीचर्स हमसे कहते थे कि यार सेट बनवाएंगे तो हमारे पास इतना बजट नहीं हुआ है, कॉलेज की तरफ से दिया जाए, तो हम रात रात बैठकर वहाँ सेट बनाते थे। खुद सेट को पॉलिश करना, खुद उसको करना, खुद उसको लादना बसों के ऊपर, खुद उसको उतारना, और यहाँ तक कि ये सीखना कि यार ये NSD से आया है, ये लाइटिंग कैसी करता है, उसको जाकर देखना है, बताएगा कुछ नहीं, director तो आपको stage पे आपकी acting सिखा देगा। ये सारे का सारा कलाकार को अपने अंदर पैदा करके एक जागरूकता देखना पड़ेगा कि लाइट कैसी अच्छी हो सकती है, मेकअप कैसा अच्छा हो सकता है, सेट डिज़ाइन कैसा हो सकता है, क्या चाहिए, ये सारे का सारा उसको खुद अपने अंदर से निकालना पड़ेगा। और कला हमारे अंदर है जो हमको खुद को बाहर निकालनी है।
संजय जी, मैं जानना चाहूँगा, एक writer जब कहानी को लिखता है और actor उस कहानी को समझता है, वो उसे प्रेजेंट करता है, इसमें director का कितना रोल रहता है उसको डिलीवर करने में?
director, सबसे बड़ी बात है कि आप इससे समझ जाइए कि हमारी जो सबसे बड़े निर्देशक है, सबसे बड़ी निर्देशक हमारी माँ है।
जी
पहला director हमारी माँ है। माँ जब हमें बोलना सिखाती है, माँ जब हमारे को खाना सिखाती है, माँ जब हमें चलना सिखाती है, तो सारा कुछ गाइड में तो नहीं लिखा, स्क्रिप्ट में तो नहीं लिखा।
बिल्कुल।
स्क्रिप्ट तो उसने लिख दी, कहानी लिख दी, लेकिन कैसे चलना है, कैसे हवा होने हैं, क्या stage पे अनुशासन रखना है, किस तरह से जाना है, टाइम पे आना है, टाइम पे जाना है, ये सब कुछ निर्देशक ही बता सकता है।
जी, आपके कोई जीवन का ऐसा वाक्य जो आपको याद हो कि इस शो ने मेरे को कुछ ऐसा दिया कि मैं ज़िंदगी भर भूल ना पाया हूँ, आपके अभी जो मेमोरी में बिल्कुल शार्पली आता हो, एक एप्रिसिएशन के तौर पे मैं जानना चाहूँगा।
नाटक किया हमने जाति पूछो साधु की, जिसके अंदर बबना का मेरा रोल था।
जी।
और मुझे आज तक याद है कि जब भी मैं, जैसे उसको हमने नैनीताल में किया, पहले नैनीताल में बहुत बड़ा फेस्टिवल होता था, सोलन किया, जहाँ पर भी किया, अगली बार मैं जब वहाँ पर गया तो दुकानदारों ने, यहाँ जो वहाँ ज़्यादातर लोग दुकानदार देखते हैं उन कार्यक्रमों को जो वहाँ होते थे, आजकल नहीं होते नैनीताल वगैरह में, तो मुझे बबना कह के ही बुलाते थे।
जी। अच्छा।
तो कॉलेज के अंदर भी लड़के लड़के मुझे बबना कहने लगी। मेरे भतीजे भी जब नाटक देखते थे छोटे छोटे बोलते बबना।
जी,
तो यही है कि मुझे ऐसी भूमिका director ने बताई कि बबना के नाम से मैं जाना जाने लगा।
वो करेक्टर के नाम से आप जाने जा चुके। और इसी के साथ साथ आते हैं उसके बाद अवार्ड्स एंड सर्टिफिकेट। आपने भी बच्चों को आप जब सर्टिफिकेट्स और अवार्ड्स देते हैं आज, तो क्या मन में कोई भाव चलता है कि हाँ ये किस तरीके से उसके जीवन को रूपांतरित करेंगे?
इसकी सबसे बड़ी बात मैं अभी आपको बताता हूँ कि मैं एक छोटे से घर के अंदर रहता था। अभी थोड़े समय पहले मैंने थोड़ा सा बड़ा घर लिया और उसके अंदर जब मेरे को ये जो आप पुरस्कार या स्मृति चिन्ह या जो कह रहे हो, और जब इनको रखने की बारी आई तो उनको रखने की जगह ही नहीं मिली।
जी।
इतनी जगह थी कि भाई आज बच्चे कहने लगे पापा इनका क्या करें। मैंने कहा ये मेरी जान है बेटा, मेरे जाने के बाद इनको कहीं रखना। आज मैंने जो सारे के सारे अपना शोरूम्स में रखे गए, शोकेज में रखे गए, वो तो रखे हुए हैं सारे के सारे सजा कर मैंने जो पुराने टाइम पे ऐसा मिला था जो टूट भी हो सकता कहीं से गया हो, वो भी आज मेरे ट्रंक के अंदर रखा हुआ है।
जी
कलाकार को तालियां, शाबाशी और मंच पर जिस समय उसे स्मृति चिन्ह सर्टिफिकेट मिलता है, सबसे बड़ा इनाम, सबसे बड़ा पुरस्कार rangmanch के कलाकार का यही है।
सर, आप इतना अच्छे से rangmanch को जानते हैं, उनके कलाकारों को जानते हैं, उनका जो अप्रिशिएशन होता है उसे जानते हैं, तो आप ये भी ज़रूर जानते हो कि इतने सालों में कुछ ऐसी चीज़ है जो इस theatre को दबा रही है कि डिजिटली जो चीज़ प्रेजेंटेबल है, कहाँ theatre लैक कहाँ कर रहा है, मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ।
theatre एक तो ये हो गया कि भाई बहुत ज़्यादा हमारा theatre भी ना अब प्रोफेशनली हो गया। पहले प्रोफेशन था, लोग प्रोफेशन भी अपनाते थे, इसे शौक से भी करते थे, दिल से भी करते थे। अब लोगों ने इस theatre को छोड़कर ज़्यादा इवेंट्स की ओर ध्यान देना शुरू कर दिया जो टीवी के ऊपर आजकल आते हैं।
मनी माइंडेड हो गए।
मनी माइंडेड नहीं, मनी माइंडेड भी छोड़िए, टीवी के अंदर आप कुछ देख रहे हैं उसको लोग ज़्यादा पसंद करने लगे हैं। आज हमारे को दर्शक कम मिलते हैं अब, लेकिन मेरा ये मानना है कि जैसे ये धीरे धीरे पिछले कुछ सालों के अंदर RAS Kala Manch जैसे मंचों ने इसको आगे बढ़ाया है, अब लोग आने लगे हैं, दर्शक मिलने लगे हैं। ये तो एक साइकिल है, इसे पहिए की तरह चलना है। आने वाले समय के अंदर जो वास्तविकता, जो ज्वलंत प्रस्तुतियां होंगी, उन्हीं को दर्शक देखेगा, ये मेरा मानना है।
सर, एक चीज़ और थोड़ी सी दुखती है कि अच्छा कलाकार और अच्छा एक निर्देशक बहुत लंबा समय ले लेता है आगे आने में। आने में शायद परिस्थितियाँ जिम्मेदार होती है या theatre की चाल ही थोड़ी स्लो है ग्रोथ के अंदर।
theatre की चाल तो स्लो नहीं है, लेकिन क्या है कि जो theatre करता है, जो खास तौर से rangmanch से जुड़ा हुआ आदमी है, वो अभिमानी बहुत है और वो किसी के आगे झुककर ये नहीं कह सकता कि मुझे काम दे, किसी को ये नहीं कह सकता मेरी पीठ पे हाथ रख।
जी। जी
और जिनकी पीठ पर हाथ रखने वाले चुपचाप आ जाते हैं जिराफ की तरह, वो ऊपर हट जाते हैं। वरना जो असली कलाकार है, क्योंकि वो मांगेगा नहीं, इसलिए आजकल बिना मांगे कुछ मिलता नहीं, इसलिए कलाकार जो मेन कलाकार है वो कम बेचारा आगे बढ़ता है, और जो बढ़ जाता है वो फिर कलाकारों के नाम लूँगा तो आगे चले जाएंगे, सबको पीछे छोड़ देता
जी जी। सर एक चीज़ और जानना चाहूँगा, जैसे आज के यूथ है जो आज पढ़ रहा है, इंजीनियरिंग कॉलेज है और कोई मैकेनिकल कर रहा है, कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर रहा है, इनकी लाइफ में theatre अगर आ जाता है तो क्या रोल प्ले करता है क्रिएटिविटी के मामले में? क्योंकि आजकल बच्चों ने खेलना तो बंद कर दिया है और प्रेजेंटेबल नहीं, संवाद ख़त्म हो गया आपस में, बहुत कुछ फ़ोन पे ही होने लगा है।
है। rangmanch सब कुछ सिखाता है। अब आप ख़ास तौर से आजकल जो ये नई यूनिवर्सिटीज़ खुली हैं प्राइवेट और नए इंस्टीट्यूट्स खुले हैं, ये rangmanch को, संगीत को और कलाओं को इतना ज़्यादा प्रोत्साहन दे रहे हैं कि बच्चे इसके अंदर सीख रहे हैं। कोई इंजीनियर भी अगर बन गया, डॉक्टर, मैं बहुत से डॉक्टरों को जानता हूँ जो actor हैं, आज भी acting करते हैं।
जी
बहुत से इंजीनियरों को जानता हूँ जो अगर नहीं कर पाते तो जाके दिल्ली नाटक देखने जाते हैं। उसको आज पता लग जाएगा कि रवि मोहन जी का नागमंडल है, वो देखने आएंगे चाहे कहीं पे भी हों, आज भी वो हैं।
जी।
ये हो सकता है कि प्रोफेशनली उनका लाइन बदल जाती है, लेकिन वो rangmanch से दूर हो जाएं, ये मैं मानने को तैयार नहीं हूँ।
तो आज के जो बच्चे जो जैसे theatre को ज्वाइन करना चाहे, उसका वो चयन कैसे करे कि यही सही theatre ग्रुप है? जैसे कि आपने कहा कि कुछ थिएटर्स हैं जेन्युइन और कुछ ऐसे भी हैं, पर गलत उसमें ना जाके सही director का चुनाव कैसे हो?
सही director का, फिर मैंने आपसे बताया कि निर्देशक भी अपने आप में खुद भी है कलाकार।
जी।
अब उसको सीखना कैसे है उससे, ये उस पर डिपेंड करता है कि वो कैसे सीखे।
और कहीं भी सीख सकता है।
हाँ, लेकिन आजकल जो मैं देखने में आता हूँ, क्योंकि मैं कई यूनिवर्सिटीज़ के निर्णय के पैनल पे हूँ, जज के पैनल पे हूँ, मेरे देखने में आता है कि आज मैंने नाटक किया, उस नाटक के अंदर मैंने अच्छा भी नहीं किया, मुझे बेस्ट actor मिल गया, अगली बार मैं director बन के आ गया।
जी
वो परिपूर्ण नहीं है। निर्देशक की भूमिका, actor की भूमिका, इसके अंदर बहुत अंतर है। एक नाटक करने के बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का रोल मिल जाए, वो director नहीं है।
जी
director के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है, सीखना पड़ता है, टाइम देना पड़ता है। actor director बन जाता है, उसके लिए समय लगता है।
जी। सर मेरा आखिरी प्रश्न है कि बस 10वें Chalo Theatre और 11वें Chalo Theatre में आपने क्या अंतर देखा?
10वें और 11वें के अंदर सबसे बड़ी बात तो ये कि इसके अंदर हौसला बहुत है, क्योंकि कोरोना अभी भी पूरी तरह से मुक्त नहीं हुआ है और इसके बाद भी यहाँ दर्शक आ रहे हैं।
जी।
और अगर ये इस प्रकार उनको ना पता होता कि ये फेस्टिवल ऐसा कराता है, हम गुड़गांव के अंदर निष्ठा सांस्कृतिक मंच से all India drama dance festival कराते हैं और 3 साल से नहीं हो पा रहा है, लेकिन आज भी दर्शक जब उनको पता लगा, खबर पड़ी, क्योंकि मैं धन्यवादी हूँ कि सम्मानित किया मेरे को Ras Kala Manch ने, उन्होंने खबर पढ़ के बार बार मेरे से पूछा कि संजय जी कब अपना ये फेस्टिवल होगा।
जी जी।
तो लोग देखना चाहते हैं और इस प्रकार की जो संस्थाएं Ras Kala Manch जैसी, ये दिशा दिखाती हैं और संस्थाओं को भी अच्छे कार्यक्रम कीजिए जिसके अंदर से लोग आपके दर्शक मिले, वास्तविकता का पता लगे। कायदे से तो rangmanch एक दर्पण है, तो अगर आप दर्पण देखना चाहते हो तो rangmanch को देखने के लिए आपको आना पड़ेगा।
जी। सर, हम बिल्कुल कोशिश करते रहेंगे इस दर्पण को जनता को दिखाते रहें और theatre के माध्यम से दिखाते रहें और आपका भी साथ मिलता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने इतना कीमती समय दिया हमें, बहुत बहुत धन्यवाद सर। कुछ कहना चाहेंगे Ras Kala Manch के स्टूडेंट्स को जिन्होंने आज प्ले किया है?
Ras Kala Manch के जितने भी विद्यार्थी यहाँ से पढ़कर गए हैं, आज मैं बहुतों को जानता हूँ जो सीख के गए हैं यहाँ से, अच्छी अच्छी जगह पर हैं। और आप यहीं से आगे जाएंगे, आप चाहे bollywood जाना चाहते हैं चाहे hollywood जाना चाहते हैं, उसके लिए rangmanch आपको सब कुछ देता है। Ras Kala Manch जैसे मंचों को, और भी कई मंच हैं haryana के अंदर, आप उनको स्वीकारें, अच्छे निर्देशक को चुनें जो निस्वार्थ होकर आपको सिखाए, यही है। और Ras Kala Manch इस प्रयास में लगा हुआ है, ये बहुत बड़ी बात है। आज बच्चों ने नाटक किया, पंचलाइट पुरानी कहानी है, लेकिन जिस तरह से बच्चों ने दर्शाया वो बधाई के पात्र हैं। और रंग सबसे बड़ी बात है, Ras Kala Manch जब भी अपना theatre करता है, ये 11वां theatre है, 3-4 तो मैं देख चुका हूँ, उसके अंदर जो नाटकों को सेलेक्ट करता है वो वास्तव में ऐसे नाटक होते हैं जो दर्शकों को जो है मोह लेते हैं और अपना संदेशा छोड़ते हैं। यही सबसे बड़ी बात है। आपने मुझे बुलाया, बहुत बहुत धन्यवाद।